Hello guys, welcome back to another video of Minecraft. तो पता नहीं पर सबको पीवीपी में प्रो बनना है, चाहे वो एसएमपी खेलते हो या ना खेलते हो, पर पीवीपी में प्रो सबको बनना है। तो फ़ोन में पीवीपी करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है, इसलिए मैं आज की इस वाली वीडियो में उन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस ला चुका हूँ। तो इस वीडियो में मैं तीन ऐसे मोड्स ला चुका हूँ जिनको अप्लाई करने के बाद आप खेलोगे तो आपको कोई प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिलेंगी। तो चलो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस फर्स्ट नंबर का मोड है Low Flame Mod. जब आप नॉर्मली पीवीपी करते हो और आपके आग लग जाती है तो स्क्रीन में पूरी में फ्लेम फ्लेम हो जाती है। तो इस वाले मोड में जब भी आप इस मोड को लगा के फाइट करोगे और आप में आग लग जाएगी तो फ्लेम आपको बहुत ज़्यादा लो देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा लो। तो चलो मैं आपको फर्स्ट पर्सन व्यू करके दिखा देता हूँ कितनी फ्लेम लो देखने को मिलती है। मैंने फर्स्ट पर्सन व्यू कर लिया और आप वैसे भी देख सकते हो फ्लेम कितनी छोटी है। और एक बार फ्लेम पे जाते हैं तो देख सकते हो आपको फ्लेम का इफेक्ट काफ़ी बहुत ज़्यादा छोटा देखने को मिलेगा। तो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट मोड की तरफ। तो गाइस हमारा सेकंड नंबर का मोड आता है Side Sheild Mod. जो आप जब भी आप पीवीपी करते हो और आप जब शील्ड इक्वाइप करते हो तो आपको शील्ड काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं, काफ़ी ज़्यादा जगह घेरते हो वो स्क्रीन में। बट जब आप इस वाले मोड को लगा के शील्ड को इक्वाइप करते हो तो आपकी शील्ड काफ़ी कम जगह घेरती है। मैं आपको एक बार इक्वाइप करके दिखा देता हूँ। तो मैंने शील्ड इक्वाइप करके फर्स्ट पर्सन व्यू कर लिया और अब आप देख सकते हो कि कितनी छोटी शील्ड देखने को मिल रही है साइड में। और वैसे नॉर्मली शील्ड काफ़ी ज़्यादा बड़ी देखने को मिलती है, जिससे पीवीपी करने में आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो चलो गाइस जल्दी से बढ़ते हैं थर्ड मोड की तरफ। तो गाइस हमारा थर्ड नंबर का मोड आता है हेल्थ इंडिकेटर मोड। इसमें आपको प्लेयर्स की हेल्थ देखने को मिलती है और साथ साथ एनिमल्स की भी हेल्थ देखने को मिलेंगी। तो जब भी आप पीवीपी करोगे आपके सामने वाले अपोनेंट से, तब आपको आपके अपोनेंट की हेल्थ देखने को मिल जाएगी, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होएगा और आपको एनिमल्स वगैरह बाकी सबकी भी हेल्थ देखने को मिल जाती है। तो पीछे देखो एक शीप है, इसकी हेल्थ देख के बताते कितने हैं। इसकी हेल्थ आठ है गाइज, इसकी हेल्थ आठ है। तो काफ़ी बढ़िया मोड है। इन सारे मोड्स की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो चलो वीडियो यहीं तक थी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।